पति के द्वारा पत्नी के ऊपर शक करना ज़रूरी थोड़ी ना कि छोटा समय हो, कम समय हो, तभी तलाक के मामले आएंगे। एक ऐसा मामला जहां पर 35 साल का समय महिला ने अपने पति के साथ में बिताया और लगातार इस ड्यूरेशन में महिला के ऊपर शक करता था उसका पति। 35 साल से ज़्यादा का अंतराल, उनके बीच में छः बच्चे थे, रिलेशनशिप दोनों का चल नहीं रहा था और पति शक करता था। शक ये था उसे कि महिला के, उसकी वाइफ के किसी और के साथ में, दूसरों के साथ में, गैर मर्दों के साथ शारीरिक संबंध है और इसके साथ ही साथ अपने खुद के पिता के साथ भी उसके अनैतिक संबंध हैं। जब कोर्ट के सामने ये बात गई, कोर्ट ने ये जस्टिफाई माना, कोर्ट ने ये महसूस किया कि ये वास्तव में महिला के प्रति प्रताड़ना है, मानसिक प्रताड़ना है। जो तलाक का केस किया था वो पति ने किया था, उसके विपरीत पत्नी के फेवर में डिसीज़न आया, divorce मिला और ये माना गया कि इस तरीके से शक करना, बेबुनियाद आरोप लगाना, झूठे तरीके से मानसिक प्रताड़ना लगातार देना, जहां पर अपनी पत्नी को किसी और के अनैतिक संबंधों के साथ में जोड़ना, ये सभी कुछ मानसिक प्रताड़ना यानी mental torture में आता है। ये केस है बहुत महत्वपूर्ण, 2012 का, AIR 2012 NOC page number 267 Kerala high court, G Mallikarjun versus G Thimmappa का केस। इसकी जो डिटेल डिस्क्रिप्शन है इस वीडियो में मैं ज़रूर डाल दूंगा। इससे हमको ये समझ में आता है इस पर्टिकुलर Judgement से कि आपकी शादी का एक दो साल हुआ है या आपकी शादी के 35 वर्ष हो गए हैं, फ़र्क इससे नहीं पड़ता। फ़र्क इस बात से पड़ता है कि क्या पत्नी पति पर लगातार अनैतिक संबंध किसी और के साथ होने के आरोप लगाती है या पति अपनी पत्नी के ऊपर अनैतिक संबंध होने का आरोप लगाता है। तो यदि ऐसा है, अगर ऐसे पाया जाता है तो ये mental torture है, मानसिक प्रताड़ना है और इसे तलाक का आधार बनाया जा सकेगा। जो Judgement है बहुत महत्वपूर्ण, जी मल्लिकार्जुन वर्सेस जी थिमप्पा का Judgement, AIR 2012 NOC page number 267 Kerala. अगर आपको किसी परेशानी से संबंधित करना है मुझसे बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्टली अपॉइंटमेंट बुक करके आपकी और हो जाएगी मेरी बात। आप सभी जो कीमती महत्वपूर्ण समय मुझे यानी अशोक पांडे को देते हैं, आप सभी का बहुत धन्यवाद।